हाद चाप लूँड़ टोपिक है यूज ओफ सेटलाइट अज यिले ग्रीले स्टेशन धेर डाग्राहम मोगे बागा एक सइडर ट्रांस्मिटिंग स् detेशन आए सेकंड सैडर रिसीविंग स्टेशन आए या दूगारन आपन ग्राउंड स्टेशन मन्तो खरहे डाईरेक्टली एक स्टेशन पसों दुस्रा अर्च स्टेशन ला कमornsिडेट करूछ वीगाँ सेकतने मन तेचा शाथी यूज़ काय केलेला है कि सेटलाइट सा यूज़ केला है data જो ને ચંડ કાયે કાય્દ અજિંગે કાડં જનેચેશન કાડૂ તો पહઇલંતા રીલੇ સ્ટઇશન રદાનાાર આને ટિથૂ सेंड केले ला सेल ट्रांस्मिटिंग स्टेशन कडून तो पहलां दा रिले स्टेशन दा दानार आनि ति थुन मा पर सेकंड एंड ला मंजे रिसीविंग स्टेशन लाए नार Earth चार Receiving Station ला है नार मा Transmitting Station कड़ून Relay Station कड़ एक Frequency से एन के लिए जाते ती Frequency त्या Frequency ला आपन काई मन्तो Appling Frequency ती Frequency अस्ते ती 6 GHz अस्ते आणि Relay Station कड़ून खाली Earth Station ला कि वा र Receiving Station ला जी Frequency एनारा है खाल चा साइड ला जी Frequency एनारा है ती Frequency आपन काई मन्तो डाउन लिंग Frequency मन्तो ठीक है ती Frequency जी आस्ते ती 4 GHz जी तरह ते है दोनी Frequency जाहेद Appling Frequency यानी डाउन लिंग Frequency या डिफ्रेंड काहेद Relay Station ला कलत नहीं कि वा बा कुटली आता दोनी जर Frequency से एम आस्ते दोनी पन 6 GHz जास्ते कि वा दोनी 4 GHz जास्ते तर कुटला डेटा रिसीव जाला है यानी कुटला डेटा ट्रांस्मीट जाला है हे सेटलाइट ला कि वा रिलेस्टेशन ला समझनार नहीं तेचा मुला जी फ्रेक्वेंसी रिसीव जाली लिए आता अर्च ट्रांस्मीटिंग स्टेशन कडऊं रिलेस्टेशन aboard आप लििंग फ्रिक्वेंसी ला स्टे याफर रिसीव आता रिलेस्टेशन ला produces l सेट्र Лी स्टेशन रिलेस्टेशन मुला यास्ता त्यांया। नोको प्रिक्वेंसी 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 प इनन गस्पाइला, चाहिएte नहें ने दीन गसपाइल बोड एक्जाम मदे हेचा वर्ती तीर मा आखला कोश्चन आहे बरेज़ दा विचार लेला है explain use of satellite as a relay station क्यों हाँ explain relay station तर ही डागराम करूँ तुमाल explain कर रहेचा है second point जो है तो transponder आहे relay station से second नाव जो है ते transponder आहे तो transponder में जेका है transmitting as well as receiving दोनीचा combination है ठीक है तर तेचा मदे अपले डीटेल मदे diagram बगाई चे हापन कोश्चन तीर मार्क लाए तो बोड एक्जाम मदे या diagram मदे detail मदे बगा receiving antenna है transmitting antenna है receiving antenna नंतर lna मंजे का है low noise amplifier यूज़ के लेला है तेचा नंतर mixer यूज़ के लेला है तेचा नंतर pajl यूज़ के लेला है PA मंजे का है power amplifier यूज़ के लेला है अंतर transmitting antenna यूज़ के लेला है तर आता detail मदे बगुया working कसा कसा है अर्थ station कड़ून अर्थ station कड़ून मंजे अर्चा transmitting station कड़ून जे मगाशी आपन बगितला की रिले स्टेशन ला अपलिंग फ्रिक्वेंसी है ते ती ट्रांसपोंडर मदे इथर रिसीवर आंटी नाकड़ रिसीव केली जाते ती फ्रिक्वेंसी की ते यस्ते मगाशी मीम सांगित लेला होता की 6 GHz होते ठीके ती रिसीव जहला नंतर ते पहलांद सगरात पहलांद लो नोईस अंप्लिफायर ला ती फ्रिक्वेंसी जी आहे ती अंप्लिफाय केली जाते ठीके नंतर लो नोईस अ जी आउटपूट हुए ते मिकसर ला दिले जात मिकसर मदे काया होता बगा अपलिंग फ्रिक्वेंसी चीया है 6 GHz चा तेचा conversion downlink frequency मदे केल जाता using local oscillator frequency आणी mixer चा यूज करून केल जातु ठीके असा का करायचा करन ओर लोड़िंग दोनी frequencies जर सेम असतील तर ओर लोड़िंग चा problem यूशबतु ठीके तर तचान अंतर जी frequency convert केले 4 GHz मदे परतेक दाती PA ला दिले जाते PA मजे power level amplifier ला दिले जाते तेचा मदे तेची जी power level जी आहे ती increase केले जाते आणी मग तो G काई power level increase केले ले आहे ती परतेक दा transmitting antenna तुर अर्च चा receiving station ला दिले जाते या पत्द दिन आज अपन रिले स्टेशन अनी ट्रांसपोंडर चे डाग्रेम भगिट ले काईडा उटा सेल तर कमेंट करा क्यों मेसेज करा आगा है तर किसे काईड़ोंड़ै दूसे, बजाते हैं, जुच के दिले एचा तर क्यों मेंटेज करा आई आपएज़ै दूसारी रिले स्टेशन अन काईड़गा सेल अन करता हैं, अन करता हैं, जुच भगिएऑ़ैं़ग्वें वार्या छाग चार्या सां भापए़ैं,